कहां से आये हैं हैं अच्छा क्या दिख्यत हो गया है अच्छा तो अभी लिख रहा है आज पुलीस ने सुनी आम लोगों की समस्य बिल्कुल सई सुन रहे हैं आप यह पुर्व निर्धारित कारिकरम थी जो खुटी पुलीस द्वारा आईजित क्या गया था और इस कारिकरम में आज भारी संख्या में लोग पहुंचे भी और लोगों ने पुलीस के समक्ष अपनी सिकायतें दर्ज कराई इस कारिकरम में च जो है फुटी पुलीस द्वारा अलग-अलग इस्टॉल भी लगाया गया था अलग-अलग ठाना का और इस इस्टॉल पे आकर अलग-अलग ठाना छेत्रों से जो लोग आये थे उन्होंने अपना सिकायत भी दर्ज कराया पुलीस अधिक्षक अमन कुमार वन पतादीकारी अन्वंडल पतादीकारी सहीत अन्य और यहां आज कारेक्राम में मौझूद रहे और इस कारेक्राम में जो लोग पहुचे थे उन्होंने भी सभी के बातों को ध्यान से सुना और पुलीस विभाग द्वारा आज यहां पहुचे लोगों को जानकारी दी गई कई अन्य मामले थी जिस पर की उन्हें विस्तार से जानकारी भी उपलब्द कराई गई है। के लोग जो यहां पहुचेंगे तो वो यहां आकर अपना सिकायत दर्च करा सकते हैं। हम एक बार पूछने का भी कोशिश करते हैं कि आप लोग सिकायत दर्च कराने आ हैं। क्या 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 सिकायत सरे बिजली दो-दो बिजल आ रहा है। सभी मने ग्राम वासियों का मने दो-दो करके बील आ रहा है। सोसो कुट्टी अड़की परखंट। तो क्या हुआ। करा दिये। रिसीविंग सब मिले खुश। रिसीविंग नहीं लिये हैं। कौन नमर ले लिये हैं। क्या नहीं आप गुरु देल मुंदा। कि अब तहां से आये हैं। तो अब इदर भी दिखाते दे लिए 1 मिनट 1 लिए राशनकार में नम जड़ना है तो अब इस लिख रहा वे लिए लिए। सब्सक्राइब करने का प्रियास किया रहा है किलाल यह देखना है कि इन लोगों का समस्या कितने कितने दिनों में समाधान हो पाता है समस्या का फैर एक बार हम अंदर का भी दिरिश आपको दिखा देते हैं इससे पहले हम इधर भी दिखा देते हैं प्लिस पतादी कारी के जो है लोग यहां बैठे हुए अपने टेबल म हैं उनका सिकायत भी यहां दर्ज किया जा रहा है तो इस तरह से जो है खुटी पुलिस का यह एक सरानिय प्रयास है और हमने पुलिस अदिक्षा का मनकुमार से जानने का खोशिश किया तो नों ने कहा इस प्रकार का कारेक्रम अब तो प्रारम हुआ है लेकिन अब लगता जो है होते रहेगा तो अब इसी तरह से आम जनों की समस्या सुनी जाएगी चाहे वो किसी भी परकार का समस्या हो आप बेजी जक पुलिस के पास पहुंचें और अपना सिकायत दर्ज कराए है अब एक चीज को यहां गौर किया गया है कि ग्रामीन छेत्रों के लोग पुल होगा यह बढ़ेगी और लोगों में विश्वास बढ़ेगी पुलिस के प्रती और पुलिस सीधे वो संपर्क कर पाएंगे तो इस तरह से खुटी पुलिस का प्रियास था हलांकि इस मामले को लेकर पुलिस अदिक्षक अमन कुमार ने जो कुछ कहा है वो भी मैं पहले वआ शिकायत समाधानकारेकरम का आयोजन जो है वो किया गया है और यहां आगे भी हogy पुता रहेंगा इस आयोजन में जो भी हमारे जीले के तूटी अनोमुंडल के शिकायत करता है, इनको किसी भी प्रकार की शिकायत है, चाहे पुलिस से हो, चाहे नभी बाग से हो, वो अपनी यहाँ पे शिकायत दर्ज करा रहे हैं, और उसको शिकायत करता से मिलने के लिए हम लोग यहाँ बैठे हैं, और यह पता दिकारी की रूप में SDO साब भी बैठे और DSP साहब भी बैठे हैं और जो भी मिलना चाहेंगे हम उनसे मिलेंगे और हम लोग की कोशिश रहेगी कि जो ऐसी शिकायत है यह का समाधान तुरत हो पाए उसका समाधान हो जाए और जिसमें जो प्रक्रिया लगती है उसके इनुसार उसकी इंक्वाईरी या जो भी चीज अञ्के द्लाटर आया और फबिच की शिकायत लोग के लिए इस तरह के प्रग्राम किये जाते प्रणाही प्येजाई तो जो भी शिकायत नहीं सुनी जा रही है तो जन शिकायत समाधान कारिक्राम में आके अपनी शिकायत दर्श कराएं ताकि हम लोग भी अपने इस तरह से उसको देखें और उस पर जो भी कारवाई है वो कर सकते हैं करें देखें लैकि इसको तो हम लोग पोशिश करेंगे जो तुरत होने लाइक कोई चीज है ऐसी जिस में कोई तरह की आसपास का जगड़ा हो या कुछ आने तरह की शिकायत हो जो तुरत सौल हो सकता है या किसी की इंट्री नहीं हो रही है किसी का को पर्टिकलर अपाई आर करें तो आपने सुना कि पुलिस अधिक्षक अमन कुमार ने आज कि इस कारेकरम को लेकर क्या कुछ कहा चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि आज का जो कारेकरम का योजन था इसमें मुख्य तोर पर मौनब तसकरी डायन विसाही और नसा खोरी इन चीजों पर विसेश फोकस किया गया और इसके प्रतिम लोगों को जागरूप किया गया प थाना में जाकि आपके जोपी समस्या शिकायत है उसके बाइन पताता है जनरल क्लाइन से डीव करना थाने का फार है लेकिन अगर प्यों भी कोई दमी विवार पही इस हो है तो उसके इसमें थाने के पास बहुत कुछ करने की शक्तिया है उसके वो उनके पास दो या तीन होते हैं जो जिसमें से अमनों यूज करते हैं जो पुरानी दाहरा एंट अगर के दरदर को बाद करो जो जो विदातर पेपास वही है लगमाधर वे इस चावले दाहरा के बाहरा में जानता है जो कि आप वर 54 हो चुकी है तो उसके थूँ अगर किसी कोई अबैर प्रूब अबर प्रशार्शां के तरफ से किसी भी खाट्रे को यह वह अबनी है तो इसको एक पार पुद्माने की जो अबदी है वो दो मही नहीं है या प्रिक्षा की जाती है सभी लोगों से कि इस अबनी का परयोग करके वे जातो डिया जो सची पाईन कि हम इदिलेशन के सो अम यहां काभी संग्या में लोग पहुंचे थे लोगों ने बारिकी से जो जानकारी उन्हें उपलप्त कराया गया प्रादिकारियों दोवारा लोगों ने उससे सुना भी और अब इस पर आगे लोग अमल भी करेंगे ऐसा विश्वास करते हैं फिलाल बने रही हमारे साथ द जड़ चार नियुचा